जय हिंद आप सभी को, स्वागत है आपका Tejas NCC Army चैनल में। सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आज की वीडियो में मिशन 2021 का NCC बी और सी सर्टिफिकेट एग्जाम्स का online class topic weapon training है, जिससे कि 15 मार्क्स का क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछा जाता है। इसके पहले ड्रिल टॉपिक का क्लास हो चुका है, तो अभी के क्लास में केवल लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होगा, मतलब जितने भी क्लास चलेंगे टॉपिक वाइज सारे, स्टार्टिंग से लेके मतलब ड्रिल से लेके कम्युनिकेशन तक केवल लॉन्ग आंसर टाइप। तो आप लोग सबसे पहले Tejas N C C army dot com website से प्रिपरेशन करके आएँ जिस टॉपिक का क्लास होने वाला हो, फिर आप लोग क्लास में पार्टिसिपेट करो ताकि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का आंसर बता सको। और अपने सारे फ्रेंड्स जूनियर सीनियर को Tejas N C C army YouTube channel app और Tejas N C C army dot com website के बारे में बताएंगे और सारे लोग वेबसाइट को फॉलो कर लेंगे ताकि जब भी कोई नया नोट्स उस पर अपलोड किया जाए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और ऐप के बारे में बता दूं तो ऐप भी मैंने अवेलेबल करा दिया, जो लोग डाउनलोड नहीं किए थे, जो कि वेबसाइट पे मैंने लिंक ऐड कर दिया है, Play Store पे अभी नहीं शो कर रहा है, कुछ टेक्निकल इशू है, दो तीन महीने बाद ठीक हो जाएगा। तो सारे लोग ऐप भी डाउनलोड कर लेंगे क्योंकि बहुत जल्द उस पर भी सारा डाटा अवेलेबल करा दिया जाएगा, तो आप लोग वहाँ से भी प्रिपरेशन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। फर्स्ट क्वेश्चन है, अच्छे फायरर के चार बुनियादी उसूल क्या हैं? एक क्वेश्चन, इस क्वेश्चन के लिए आपको दो मिनट का समय दिया गया है, आराम से आप लोग आंसर सोचिए और कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए। मैं आपको बता दूं कि NCC बी और सी सर्टिफिकेट एग्जाम्स में तीन घंटे का ही समय रहता है और साठ से सत्तर क्वेश्चन, मतलब साठ से अस्सी के बीच क्वेश्चन रहता है, आपको उतने क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। तो आप लोग अगर प्रिपरेशन करके नहीं जाओगे तो आपको वहाँ पे कोई बता नहीं पाएगा, मतलब किसी को खुद के आंसर लिखने से फुर्सत नहीं होती, टाइम नहीं बचता। मैक्सिमम कैडेट्स को टाइम प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि तीन घंटे में साठ से सत्तर क्वेश्चन सॉल्व करना इतना आसान काम नहीं है, इसलिए सारे लोग खुद से प्रिपरेशन करके जाएंगे, वेल प्रिपेयर्ड होकर, ताकि वहाँ पर पूछने की नौबत ही ना आए। तो मैंने सारा डाटा अवेलेबल कर दिया है, बस आप लोग को याद करना है। और ऑनलाइन क्लास भी चला रहा हूँ जिससे आपका रिवीजन हो जाएगा और आपका कहाँ पर डाउट बचा हुआ है, कहाँ पे दिक्कत आ रही है, आपको पता भी चल जाएगा। क्वेश्चन है, अच्छे फायरर के चार बुनियादी उसूल क्या हैं? जल्दी से सारे लोग कमेंट बॉक्स में आंसर टाइप कीजिए।
आप लोग एक दूसरे का हेल्प करेंगे, अगर आप किसी का हेल्प करते हो तो कहीं ना कहीं आपको भी उसका बेनिफिट मिलता है। इसका आंसर होगा कुत्तर point two two. Weight six point ten inch, लंबाई फोर्टी फाइव इंच और डिलक्स का फोर्टी थ्री इंच होता है और मैगजीन की क्षमता दस राउंड होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्ड, फायरिंग में ग्रुप का क्या अर्थ है? फायरिंग में ग्रुप का क्या अर्थ है? जल्दी से सारे लोग आंसर सोचिए और कमेंट बॉक्स में आंसर टाइप कीजिए। सारे लोग प्रिपरेशन करके ही क्लास में पार्टिसिपेट करेंगे और अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को भी ऑनलाइन क्लास के बारे में Tejas NCC army YouTube channel, app और वेबसाइट के बारे में भी जानकारी देंगे। अभी अगर आप लोग ऐप पर सारा डाटा अवेलेबल नहीं है तो सारे लोग जितना डाटा ऐप पर है उतना आप लोग ऐप से याद कीजिए। सारे लोग ऐप भी डाउनलोड कर लेंगे और बाकी का आप लोग वेबसाइट से प्रिपरेशन कीजिए, वहाँ पर भी सारा डाटा अवेलेबल करा दिया गया है, जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट है टॉपिक वाइज नोट्स। एक एक टॉपिक का मैंने अलग अलग, जिस तरह से मैं क्लास चला रहा हूँ तो इसी तरह से एक एक टॉपिक का मैंने अलग अलग नोट्स बनाकर अपलोड कर दिया है। यूट्यूब चैनल पे वीडियो भी अपलोड किया हूँ, ऐप पर भी अपलोड कर दिया हूँ। ऐप पर सारा टॉपिक वाइज अपलोड नहीं है, मॉडल पेपर अपलोडेड है और पाँच छः सात टॉपिक का भी अपलोड कर दिया हूँ, लेकिन वेबसाइट पर सारा डाटा अवेलेबल है, मॉडल पेपर भी और टॉपिक वाइज नोट्स भी। जल्दी से सारे लोग आंसर बताइए, फायरिंग में ग्रुप का क्या अर्थ है? ऑनलाइन क्लास सिर्फ इसलिए चलाई जा रही है ताकि आप लिमिट समय में आंसर बता पाते हो या नहीं, और आपकी कहाँ पे अभी कमियाँ रह गई है ये आपको पता चल जाए। बहुत खुशी हुई थी, दो तीन कैडेटों ने कमेंट किया था। वैसे तो बहुत सारे कमेंट करते हैं पासिंग के लिए, तो मैं केवल पासिंग का बात नहीं करूँगा। एक कैडेट यूपी का था जिसने कमेंट किया था कि सर मैं b certificate exam में अपने बटालियन में टॉप किया हूँ, तो जानकर बहुत खुशी होती है। तो आप लोग भी केवल पास होने के लिए मत पढ़ाई करो, बल्कि टॉपर बनो, आपको भी खुशी होगी और दूसरे लोगों को भी खुशी होगी और आप पर गर्व भी होगा। तो इसका आंसर होगा ग्रुपिंग फायर में ग्रुप में नापने में दो गोलियों की अधिकतम दूरी सेंटीमीटर में नापी जाती है। इस फायरिंग में पहली गोली का निशाना जिस जगह टारगेट पर लिया जाता है उसी निशाने पर पांचों गोलियां फायर करें तथा बाईं केहुनी अपने स्थान पर जमाए रखें जब तक सभी गोलियां फायर ना हो जाए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, फायरिंग का सही क्रम लिखें। इस क्वेश्चन के लिए आपको डेढ़ मिनट का समय दिया जाएगा। जल्दी से सारे लोग कमेंट बॉक्स में आंसर टाइप कीजिए। फायरिंग का सही क्रम बताना है।
हाँ, तो मैं आप लोगों को बता रहा था कि एक कैडेट यूपी का, पता नहीं कौन सा बटालियन का था, ध्यान में नहीं, उसने कमेंट किया था कि सर मैं अपने बटालियन में b certificate exam में टॉप किया हूँ। उसने उसके 432 मार्क्स आए थे आउट ऑफ 500। तो आप लोग भी, मैंने सारा डाटा अवेलेबल करा दिया है वेबसाइट पर, ऐप पर अवेलेबल करा दूंगा एक दो महीना में, और यूट्यूब चैनल पर तो सारा अपलोड करते ही रहता हूँ। तो आप लोग वेबसाइट और ऐप से भी अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे। आप लोग भी कोशिश करो कि अपने बटालियन में टॉप करो, आपके बटालियन का भी नाम होगा, आपका भी नाम होगा, और फिर सी सर्टिफिकेट में भी आपको सुविधा होगी और आपको सारे लोग पहचानेंगे भी। ये खुद में एक गर्व की बात होती है जब आप किसी भी एग्ज़ाम में, चाहे कितना भी छोटा एग्ज़ाम हो बड़ा एग्ज़ाम हो, आप वहाँ टॉप करते हो तो। तो आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करो, आपको ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत नहीं है। मैंने सारा डाटा अवेलेबल करा दिया है, क्वेश्चन और आंसर सारा मैंने बता दिया है। तो जल्दी से सारे लोग आंसर टाइप कीजिए। फायरिंग का सही क्रम लिखें। जल्दी से सारे लोग कमेंट बॉक्स में आंसर टाइप कीजिए। फायरिंग का सही क्रम बताना है। अगर आप अभी लिमिट समय में आंसर नहीं बताते हो तो फिर आपको एग्जाम में प्रॉब्लम होगी और आप वहाँ चीटिंग नहीं कर पाओगे, इसलिए आप लोग प्रिपरेशन खुद से करके जाओ, फुल प्रिपेयर्ड होकर जाओ। इसका आंसर होगा मजबूत पकड़, दुरुस्त शिस्त और दुरुस्त ट्रिगर ऑपरेशन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, फायरिंग के विभिन्न तरीकों के बारे में बताएं, मतलब किन किन तरीकों से फायर किया जाता है। तो जल्दी से सारे लोग आंसर सोचिए और कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए। इस क्वेश्चन के लिए आपको दो मिनट का समय दिया गया है। फायरिंग के विभिन्न तरीकों के बारे में बताना है, कौन-कौन से तरीकों से फायर किया जाता है। अभी भी बहुत सारे कैडेट्स प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं, तो अब बहुत कम समय बचा हुआ है। b certificate वालों के लिए मुश्किल से बीस दिन, पंद्रह बीस दिन, और c certificate वालों के लिए एक महीना। तो आप लोग अभी से भी अगर प्रिपरेशन करते हो, रोज़ाना एक टॉपिक क्लियर करते हो, फिर इवनिंग टाइम क्लास में पार्टिसिपेट करते हो, तो आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी रिटन टेस्ट की, और रिटन टेस्ट में आपका A Grade आसानी से आ जाएगा। जल्दी से सारे लोग आंसर बताएं। फायरिंग के विभिन्न तरीकों के बारे में बताएं। पाँच सात कैडेट्स हैं जो कि सारे क्वेश्चन का लगभग लगभग आंसर बताते हैं। कहीं कहीं पे वो हेजिटेशन के कारण जल्दबाजी में उनका दिक्कत होता है। तो जिन लोगों का दिक्कत होता है वैसे कहीं कहीं मिस्टेक, तो आप लोग क्लास ओवर होने के बाद आप लोग ऐसे प्रिपरेशन करेंगे। एक बार आप लोग वेबसाइट ओपन करेंगे, आप लोग उस टॉपिक का एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे, आधा घंटा एक घंटा, फिर आप इवनिंग टाइम में क्लास में पार्टिसिपेट करेंगे और फिर जब क्लास ओवर हो जाएगा तो आप लोग फिर से एक बार रिवाइज कर लोगे। इतना बस आप कर लो, आपका अच्छे से सारा याद हो जाएगा। इसका आंसर होगा फर्स्ट, यह चार तरीका से फायर किया जाता है, लेट कर यानी लेइंग पोजीशन, सेकंड बैठ कर यानी सिटिंग पोजीशन, थर्ड खड़े होकर यानी स्टैंडिंग पोजीशन और फोर्थ घुटने के बल यानी नीलिंग पोजीशन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, ट्रिगर नियंत्रण क्या है? इस क्वेश्चन के लिए भी आपको दो मिनट का समय दिया गया है। आराम से आप लोग आंसर सोचिए और कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए। मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि आप अगर प्रिपरेशन नहीं करोगे अच्छे से तो एग्ज़ाम में आपको कोई हेल्प करने वाला नहीं है, खासकर c certificate वाले। b certificate में भी कोई हेल्प नहीं करेगा, क्योंकि वहाँ भी पीआई स्टाफ अच्छे से गार्डिंग करते हैं और दो तीन सीओ साहब भी रहते हैं b certificate में भी, और c certificate में पाँच छः सीओ साहब रहते हैं और बाकी जेसीओ साहब, एसएम साहब लोग सारे लोग गार्डिंग करते हैं। मतलब आप वहाँ से वहाँ पर मूड़ी भी इधर उधर नहीं घुमा सकते हो, थोड़ा सा भी इधर उधर हरकत करोगे उन्हें पता चल जाएगा, फिर वो तुम्हें खड़े कर देंगे, कॉपी भी छीन लिया जाता है। इसलिए आप लोग फुल प्रिपेयर्ड होकर जाओ और एग्ज़ाम का ज़रा भी टेंशन नहीं लेना है। मैं आप लोग को इस वीडियो में भी अभी बता दूंगा, दिखाऊंगा कैडेट्स लोग का कमेंट कि आप लोग देख लो। c certificate में भी बहुत लोग पास किए हैं और अच्छे अच्छे ग्रेड से पास किए हैं, और b certificate में भी जिसने टॉप किया है उसका भी मैं कमेंट अभी आप लोगों को इसमें पीक ऐड कर दूंगा। इस क्वेश्चन के बाद इसका आंसर बता, बताने के बाद मैं उसका पीक ऐड कर दूंगा, तो आप लोग देख लेना। कैडेट ने कमेंट किया है, उसने out of five hundred four hundred thirty two marks पाया है b certificate में और वो अपने बटालियन में टॉप किया है। जल्दी से सारे लोग आंसर बताएं, ट्रिगर नियंत्रण क्या है? आपको मात्र एक से डेढ़ घंटा डेली समय देने की ज़रूरत है। अगर आपने अभी तक कोई प्रिपरेशन नहीं किया है फिर भी आप आसानी से A Grade पा सकते हो। ट्रिगर नियंत्रण क्या है? इसका आंसर होगा ट्रिगर में दो पुलाव होता है। शिस्त मिलाते समय कलमे वाली उंगली के बीच वाले हिस्से से ट्रिगर का पहला पुलाव लेते हैं, फिर जैसे ही शिस्त मिल जाता है सांस पर काबू करते हैं और ट्रिगर का दूसरा पुलाव लेते हैं बिना झटके के। गोली टारगेट पर लगने के बाद उंगली हटाया जाता है। इसी कार्रवाई को ट्रिगर नियंत्रण कहते हैं। तो अभी मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाऊंगा कि c certificate वाले भी कमेंट दिखा रहा हूँ आपको कि कैडेटों ने कमेंट किया है c certificate में A Grade से पास किया है या फिर अच्छा ग्रेड से, मतलब ब्रेवो से भी पास किया। और जिसने b certificate में टॉप किया था उसका भी मैं आपको कमेंट अभी दिखा देता हूँ, आप लोग देख लो। और आप लोग भी अच्छे से मेहनत करो ताकि आप लोग भी अपने बटालियन में टॉप करो, अपने ग्रुप में टॉप करो और अपने बटालियन ग्रुप का नाम रोशन करो। और फिर मेहनत करके c certificate पास करो और उसके बाद फिर आप लोग अच्छे से अच्छा जॉब लो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven, firing range पर कौन-कौन से पद होते हैं? इसके लिए भी आपको दो मिनट का समय दिया गया है। आराम से आप लोग आंसर सोचिए और कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए। मिनिमम फाइव के नेम बताने हैं। फायरिंग रेंज पर कौन-कौन से स्टाफ होते हैं, यानी कौन-कौन से लोग वहाँ पे, किनका होना ज़रूरी होता है। आप लोग प्रिपरेशन नहीं करोगे तो आप एग्ज़ाम में डेफिनेटली फेल कर जाओगे, क्योंकि NCC Exam में नाइन्टी परसेंट कैडेट्स इसलिए फेल करते हैं क्योंकि एग्ज़ाम तो थोड़ा सा टफ होता है, क्वेश्चन उतना टफ नहीं होता, इसलिए लगता है ताकि मैक्सिमम कैडेट्स प्रिपरेशन नहीं करते। और दूसरे जो प्रिपरेशन भी करते हैं तो वो आधा सुधा प्रिपरेशन करते हैं, मतलब सारे टॉपिक का क्लियर नहीं करते। तो इसमें आपको सारे पार्ट में पास होना होता है। रिटन एग्जाम फोर पार्ट में होता है, चार पार्ट में। फर्स्ट ड्रिल, सेकंड वेपन और थर्ड मिसलेनियस होता है, और फोर्थ में फोर्थ में मिलिट्री हिस्ट्री वगैरह करके कुछ होता है। तो आपको चारों पार्ट में पास होना होता है, मतलब हर एक पार्ट में मिनिमम फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स आना चाहिए और ऑल ओवर मिलाकर फिफ्टी परसेंट, तभी आप एग्ज़ाम पास करोगे, नहीं तो आप फेल हो। किसी एक में फेल कर गए तो पूरा तीन साल का मेहनत बेकार, आप पूरा एग्ज़ाम फेल, फिर नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन करो तो बेहतर होगा। सारा डाटा अवेलेबल करा दिया हूँ वेबसाइट पर, ऐप पर, ऐप पर करा दूंगा अभी, तो आप लोग वेबसाइट से भी प्रिपरेशन करो, यूट्यूब चैनल पर भी। आपको प्रिपरेशन करने का सबसे आसान तरीका है, एक बार आप यूट्यूब चैनल वीडियो से याद करो, देखो, और फिर एक बार वेबसाइट से प्रिपरेशन करो और एक बार Tejas NCC Army App से प्रिपरेशन करो। मतलब आप ऐप भी डाउनलोड कर लेना और आपको ज़्यादा मेहनत भी, मतलब आपको बोझ भी नहीं लगेगा। अगर आप एक ही जगह से बार बार पढ़ते हो तो थोड़ा मन उबने लगता है, इसलिए आप लोग एक बार यूट्यूब चैनल से, एक बार वेबसाइट से और एक बार ऐप से, फिर ऑनलाइन क्लास पार्टिसिपेट करो और फिर एक बार रिवीजन कर लो। इतने में आपका सारा क्वेश्चन कंफर्म याद हो जाएगा। तो इसका आंसर होगा फायरिंग रेंज पर कौन-कौन से पद होते हैं। इसका आंसर होगा Firing officer, firing JCO, but JCO, but NCO, animation NCO, Adam NCO, nursing assistant और आर्मोरर। तो आपको मिनिमम फाइव के नाम बताने होंगे तभी आपको फुल मार्क्स मिलेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, दुरुस्त शिस्त के लिए दो बातें जरूरी है। इस क्वेश्चन के लिए एक मिनट का ही समय दूंगा, जल्दी से सारे लोग कमेंट बॉक्स में आंसर टाइप कीजिए। दुरुस्त शिस्त के लिए दो बातें जरूरी है, वो कौन-कौन सी दो बातें हैं? ये क्वेश्चन ऑप्शनल में भी आता है, तो जल्दी से सारे लोग आंसर बताएं। दुरुस्त शिस्त के लिए दो जरूरी बातें कौन-कौन सी हैं? और आप लोग अपने फ्रेंड्स लोगों को भी और जूनियर सीनियर को भी Tejas NCC army YouTube channel app और Tejas NCC army dot com website के बारे में बताएंगे। और सारे लोग जो लोग वेबसाइट को फॉलो नहीं किए हैं और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो आप लोग सब्सक्राइब कर लेंगे और वेबसाइट को भी फॉलो कर लेंगे, ताकि जो भी वीडियोज अपलोड किया जाए यूट्यूब चैनल पर, वेबसाइट पर नोट्स अपलोड किया जाए, आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और सारे अपने जूनियर सीनियर और दोस्तों को भी बता देंगे ताकि वो लोग भी अच्छे से एग्जाम की प्रिपरेशन करें और एग्जाम में A Grade लाए। और जल्दी से आंसर बताइए, दुरुस्त इसके लिए दो जरूरी बातें कौन-कौन सी है? इसका आंसर होगा साइट अलाइनमेंट और साइट पिक्चर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, फायरिंग के चार दर्जे होते हैं, उनके नाम बताने हैं। इस क्वेश्चन के लिए आपको दो मिनट का समय दिया गया है, तो जल्दी से सारे लोग आंसर सोचिए और कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए। फायरिंग के चार दर्जे कौन-कौन से होते हैं। मैं आपको बता दूं कि अगर आप क्लास में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं जो लोग, तो आप लोग उनको बोलिए कि क्लास में पार्टिसिपेट करो, नहीं तो एग्जाम में तुम्हें प्रॉब्लम होगी। और जो लोग याद नहीं कर रहे हैं उन्हें भी आप बोलिए। अगर आप एक दूसरे का हेल्प करते हैं या किसी का भी आप हेल्प करते हो तो कहीं ना कहीं उसका बेनिफिट आपको भी मिलता है। एक तो आप अगर किसी का हेल्प करते हो तो आपको बहुत खुशी होती है, सुकून मिलता है। और दूसरा, अगर वो उसका पूरा बेनिफिट लेता है और रिजल्ट पॉजिटिव निकलता है, मतलब अच्छा रिजल्ट आता है, तो फिर बहुत खुशी होती है। कहीं ना कहीं आपने भी उसका, उस रिजल्ट में कहीं ना कहीं आपका भी हाथ है। तो इसलिए आप लोग सारे अपने दोस्तों को भी ऑनलाइन क्लास के बारे में, तेजस यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और ऐप के बारे में जानकारी देंगे और उन्हें भी अच्छे से प्रिपरेशन करने के लिए बोलेंगे और NCC से होने वाले बेनिफिट्स के बारे में बताएंगे। मैंने एक वीडियो अपलोड किया था बेनिफिट्स ऑफ NCC, आप लोग Tejas NCC army YouTube channel open करके देख लोगे, उसमें मैंने सारा बेनिफिट बताया हुआ है कि ऑफिसर बनने के लिए NCC c certificate से कितना ज़्यादा ऑफर है, मतलब अपॉर्चुनिटीज़ है। और आने वाले समय में बहुत सारी बेनिफिट्स मिलने वाली है। अभी फायरिंग के चार दर्जे होते हैं, इनके नाम बताने हैं। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर टाइप कीजिए। जल्दी से सारे लोग आंसर टाइप कीजिए। फायरिंग के चार दर्जे कौन-कौन से होते हैं? इसका आंसर होगा grouping, second zeroing, third application और फोर्थ क्लासिफिकेशन। ये फायरिंग के चार दर्जे हैं, ग्रुपिंग, जीरोइंग, एप्लीकेशन और क्लासिफिकेशन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, फायर पर असर डालने वाली बातें। मिनिमम चार से पाँच पॉइंट्स आपको बताने हैं कि फायर पर कौन-कौन सी वैसी बातें हैं, कौन-कौन सा कारण है जिससे फायर में रुकावटें आ सकती है। तो जल्दी से सारे लोग आंसर सोचिए और कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए फायर पर असर डालने वाली बातें। और रोज़ाना सेवन फोर्टी फाइव बजे इवनिंग टाइम में रेगुलर ऑनलाइन क्लास चलेगी। एक्चुअली मैं इतना बिजी रहता हूँ, फिर भी मैं आप लोगों का एग्ज़ाम आ गया है इसलिए किसी तरह से टाइम निकाल कर मैं वीडियो अपलोड करता हूँ। तो जब दूसरा कोई आपके लिए इतना मेहनत कर रहा है तो आप लोग तो खुद के लिए तो मेहनत कर ही सकते हो, इसलिए आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करो। आप अगर सक्सेस करते हो तो जो लोग कैडेट जो कमेंट करता है बताता है, और बहुत सारे मेरे व्हाट्सएप से भी कमेंट है, तो मैं डेढ़ दो साल बाद मैं जहाँ भी जाऊँगा, अगर वहाँ के कैडेट्स मेरे कांटेक्ट में जहाँ से भी हैं, मैं सारे लोगों से मिलूँगा। वेस्ट बंगाल से हैं, यूपी से बहुत सारे हैं, फिर महाराष्ट्र से हैं, दिल्ली से भी हैं। तो डेढ़ दो साल बाद मैं जब निकलूँगा घूमने के लिए कहीं-कहीं, तो मैं सारे लोगों से मिलूँगा, तो मिलकर बहुत खुशी होगी। और मैं तभी मिलूँगा जब आप लोग सक्सेस करोगे अच्छे से, मतलब आपका अच्छा ग्रेड आए, आप कहीं जॉब पर चले जाओ बढ़िया, आर्मी में चल, आर्मी ज्वाइन कर लो या फिर स्टेट गवर्नमेंट की स्टेट पुलिस ज्वाइन कर लो, तब मिलने में मज़ा आएगा। नहीं तो अगर आप फेलियर बन के रहोगे तो फिर कोई नहीं मिलेगा। जल्दी से सारे लोग आंसर बताएं, फायर पर असर डालने वाली बातें।
और जिन लोगों के पास NCC ड्रिल की बढ़िया वीडियो होगी तो आप लोग मेरे व्हाट्सएप नंबर पर, मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर यूट्यूब चैनल के आइकन में ऐड कर रखा है, आप लोग उस पर कमेंट, आप लोग उस पर पोस्ट कर देंगे अगर बढ़िया वीडियो हो तो। और जिनको अपना पिक कम्युनिटी में शेयर कराना होगा आप लोग व्हाट्सएप पर भी भेज सकते हैं, या फिर Tejas NCC Army name से मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, आप लोग उसको फॉलो कर लेंगे और उस पर आप लोग अपना पिक सेंड कर देंगे, वहाँ भी, वहाँ से भी मैं पिक आपका कम्युनिटी में पोस्ट कर दूँगा। तो फायर पर असर डालने वाली बात है, इसका आंसर होगा हवा, दूरी, रोशनी, मौसम, गुरुत्वाकर्षण, हथियार का जीरो ना होना, बैनट लगाकर फायर करना और साइट का ठीक से न लगना। तो इन सब कारणों से फायरिंग के दौरान रुकावटें आ सकती है। तो ये फायर पर असर डालने वाली बातें हैं। तो आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करोगे। आज का क्लास में इतना ही, मतलब वेपन ट्रेनिंग से इतने ही लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन थे। तो आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करोगे। नेक्स्ट टॉपिक लीडरशिप है, शायद लीडरशिप है, तो आप लोग देख लेना कौन सा नेक्स्ट टॉपिक है। मैंने सीरियल वाइज से वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है, या फिर ऐप पर भी जो अपलोड किया हूँ सीरियल वाइज से है। मैंने पीछे मैंने देखा नहीं था कौन सा, शायद लीडरशिप ही होगा नेक्स्ट टॉपिक या सोशल अवेयरनेस होगा, तो आप लोग देख लेना, उसका प्रिपरेशन कर लेना। मैं तो नेक्स्ट टॉपिक जो होगा उसी का बनाऊंगा। और सारे लोग Tejas N C C army dot com Google पर सर्च करेंगे और वेबसाइट को फॉलो कर लेंगे। और नेक्स्ट टॉपिक आप लोग प्रिपरेशन करके सात बजकर पैंतालीस मिनट पर ऑनलाइन क्लास में पार्टिसिपेट करोगे और अपने सारे फ्रेंड्स जूनियर सीनियर को भी ऑनलाइन क्लास के बारे में बताओगे, Tejas N C C army YouTube channel के बारे में बताओगे और Tejas N C C army dot com website के बारे में भी बताओगे। और ऐप पर मैं सारा डाटा बहुत जल्द अवेलेबल करा दूंगा, तो जितना है उतना आप लोग ऐप से भी याद करेंगे। मतलब एक एक बार आपको सारे जगह से पढ़ना है, तो सारे लोग ऐप भी डाउनलोड कर लेंगे, जिसका लिंक मैं वेबसाइट में ऐड कर दिया हूँ और उसका मैंने वीडियो में बता दिया है किस तरह से पूरा वीडियो बना के किस तरह से आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करो। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।